महल के उपर आप लोग देख सकते हैं कि कुछ मुर्तिया बनाई गई है जो कि राजा महराजाओं की यदगार में यहां मुर्ति लगाई गई है देखने से भव्य लगता है और इसका एक अलग ही पहचान लगता है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि इसको अभी कोलेज बनाया क्या है जिसका नाम है महारानी पुनम साही बीएड कोलेज हंत्वा गोपाल गंज यहाँ गोपाल गंज के अंतरगत आता है नमस्कार दोस्तो स्वागत करता हूँ आप सभी का फिर से एक नए ब्लोग में दोस्तो आप लोग देख सकते हैं पीछे एक महल दिखाई दे रहा है यहाँ कोई मामोली महल नहीं है एक जमाना हुआ करता था जिस टाइम इस महल में राजा और रानी और उनके बहुत सारे सिपाही नोकर चाकर इस हवेली में इस महल में रहा करते थे गोपाल गंजिले के हथुआ राज की कहानिया बहुत अंसुनी कहानिया है बहुत सारे लोग सुने भी होंगे और जानते भी होंगे इसके बारे मैं खास बात मैं बहुत सारे सिपाई थे नौकर चाकर थे समय वित्ता गया और लोग इस दुनिया को छोड़कर चले गए और उनके वारिस अभी भी हैं यहां पे तो अभी यहां पे लोग नहीं रहते हैं अभी रहते हैं बिहार की राजधानी पटना में और साल में यहां पे एक या दो बार अपने हवेली को घुमने आते हैं पहले इस महल का लुक कुछ अलगी था उसके बाद से कुछ टाइम बित गया तो काफी पूराना हो चुका था तो इसको तोड़कर फिर अच्छा सा इसको बनाया गया और उसके बाद से यह एक भाब यह लुक लगने लगा यह जो किला है इसका जो मुख्य किला था वह किला यहां से 100 मीटर दोरी पे है और इस किले को यह सेकेंड किला है इस किले को बीएड कॉलेज बनाया गया है अप लोग देख सकते हैं जिसका नाम है महारानी पूनम साही बीएड कॉलेज हत्वा गोपाल गंच तो फिलाल में इसको बीएड कॉलेज बनाया गया है और जो इसका मुख्य किला है वह यहां से 100 मीटर दोरी पे है इस किले से कई गुणा ज्यादा वह किला भाव्य लगता है देखने से तो मैं कोशिश करूँगा कि उस किला का भी आप लोग को वीडियो दिखाऊंग एक समय हुआ करता था जब हतुआ राज का नाम दूर दूर तक लोग जानते थे अपने जमाने के लिए हतुआ राज एक अलगी पाचन बनाता था इस हावेली की बात करें तो नजाने इसमें कितने कमरे हैं और नजाने कितने खिड किया हैं और अजीवो गरिब इसमें बस्तुएं मिलेंगे जो कि पुराने जमाने का सब बस्तु अब भी तक रखा गया इस हावेली में और यहाँ पे तुरिष्ट की ब जो कि मुझवफरपूर छपरा पटना गोपाल गज में अथवा नमक जगा और हथवा सहर और हथवा मार्केट एस्तित हैं दोस्तों इस जगा पर कई सारे मूवी और कई सारे सिरियल का भी सूटिंग हो चुका है जैसे बोचपूरी मूवी हिंदी मूवी हिंदी सिरियल पर सिरियल और मोवी सूटिंग हो चुका है यह जगा बहुत ही सूपरसीद है सिवान जीले और गोपाल गजीले से महज 15 किलोमेटर दूर पाइस्तित हंथुआ राज एक अलगी पाचान मनाता है जो कि छपरा से 75 किलोमेटर की दूरी पर हंथुआ राज बसा हुआ है दोस हुआ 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 है दोस्तो हुआ राज का बहुत सारा कहानिया है जानेंगे हम अगले वीडियो में तो यह वीडियो यहाई पर समाप्त करते हैं वीडियो आप लोग को कैसा लागा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा कमेंट करके ज़रूर बताएगा चैनल पर पहली बराये हैं तो चैनल को स जबा दीजिएगा मिलते हैं कुछ ऐसा है नए वीडियो के साथ तब तक के लिए जाए हिंदर